हेलो, नमस्कार, जय हिंद। UPSSSC Van daroga के लिए एक बड़ी न्यूज निकल कर आ रही है। एक आयोग का एक नया नोटिस आया है जिसके तहत वन दरोगा अर्थात फॉरेस्ट गार्ड में सभी को मौका मिलेगा। एक और मौका, बड़ा सा मौका सभी को मिलेगा। इसके बारे में न्यूज क्या है और नोटिफिकेशन क्या है, इसके बारे में डिटेल्स में आपको समझा रहे हैं, तो Video में बने रहें। और Video को अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि इस प्रकार के इंफॉर्मेटिव Video आपको सबसे पहले देखने को मिल पाए। इसके लिए ज़रूरी है कि नोट बेल आइकन को, नोटिफिकेशन को ऑन कर लें और Video अगर अच्छा लगे तो Video को अधिक से अधिक शेयर करें। अब वन दरोगा या फॉरेस्ट गार्ड के लिए न्यूज क्या है, नोटिफिकेशन क्या है, इसके बारे में बता दूं। पहले बता दूं सबसे पहले कि एडवर्टाइजमेंट नंबर छः एग्जाम 2022 है, यही एडवर्टाइजमेंट नंबर है। आपको पता है एज लिमिट एक सात दो हज़ार बाईस को कैलकुलेट की गई थी, जो 21 से 40 वर्ष के बीच थी। जिसके लिए 701 पोस्ट के लिए जो वैकेंसी के लिए फॉर्म अप्लाई कराया गया था 701 पोस्ट के लिए। इसमें इंपॉर्टेंट डेट थी सत्रह दस दो हज़ार बाईस को एप्लीकेशन बिगिन हुआ था, जो उन्नीस ग्यारह दो हज़ार बाईस को ख़त्म हो गया था। इसके लिए फी पेमेंट की डेट नौ ग्यारह थी और करेक्शन डेट तेरह ग्यारह तक थी दो हज़ार बाईस। एलिजिबिलिटी के लिए रिजल्ट अवेलेबल तीन तारीख 2023 को, तीन मार्च 2023 को हुआ था और एग्जाम डेट 30 अप्रैल 2023 को हुआ था। एडमिट कार्ड 24 को और आंसर की अवेलेबल हुआ था छः पाँच को। ये सब आपको पता होगा। रिवाइज्ड आंसर की सात छः दो हज़ार तेईस को आया था और रिजल्ट अवेलेबल हुआ था बारह नौ दो हज़ार तेईस को। इसके लिए पेट एग्जाम डेट सत्रह बारह से सत्रह फरवरी 2024 को निर्धारित किया गया है। इसके संबंध में एक नया नोटिस क्या है, नई न्यूज़ क्या है, उसके बारे में बता दूं। इसके लिए आपको पता है कि 200 फीस जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए पे किया गया था। एससी एसटी के लिए जीरो थी फीस और पीएच अर्थात दिव्यांग के लिए कोई फीस नहीं थी। तो <clears throat> ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं खूब अच्छे से इसको समझा दे रहा हूँ, पहले इसे पढ़ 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 दे के सुना दे रहा हूँ आपको। 19 तारीख का एक नोटिफिकेशन आया है, 19 जनवरी 2024। इसके बारे में क्या है, विज्ञापन संख्या दिस, अभी जो मैंने विज्ञापन संख्या दिखाया, van daroga मुख्य परीक्षा के अंतर्गत लिखित परीक्षा के स्कोर के आधार पर शारीरिक मानसिक परीक्षा चिन्हित कुल सोलह सौ संतानवे अभ्यर्थियों का परिणाम आयोग की आवश्यक सूचना संख्या दिस, कंप्यूटर नंबर बारह दिस परीक्षा 2027 दिनांक 2023 द्वारा प्रकाशित किया गया था। वो जो हमने बताया डेट बताया वहां पर प्रकाशित किया गया था। उक्त के क्रम में शारीरिक मानसिक परीक्षण के लिए चिन्हित अभ्यर्थियों को एतद् द्वारा सूचित किया जाता है कि उनका शारीरिक मानसिक परीक्षण दिनांक 12 फरवरी 2024 से, यानी कि 12 फरवरी बारह दो दो हज़ार चौबीस से 17 फरवरी, यानी कि 12 से 17 फरवरी, 12 से 17 फरवरी के बीच मध्य जनपद लखनऊ में, यानी कि सबको लखनऊ में ही जाना होगा, आयोजित किया जाना प्रस्तावित है। उक्त परीक्षा हेतु प्रवेश पत्र निर्गत किए जाने के संबंध में अभ्यर्थियों को वेबसाइट के माध्यम से पृथक से सूचित कर दिया जाएगा। तो इसके बात, इसमें बात यह है कि जो लोग भी सेकेंड स्टेज के लिए यानी कि पेट के लिए, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए जो लोग भी शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं उन सभी को मौका मिल रहा है और सभी विद्यार्थी लखनऊ में पहुंचेंगे, तो सभी को मौका ये मिलेगा। ऐसा नहीं है कि कुछ लोगों को बाहर नहीं किया गया है, तो एक भी व्यक्ति को रिजेक्ट नहीं किया गया, बाहर नहीं किया गया, तो सभी के सभी व्यक्ति को मौका पीईटी के लिए दिया जाएगा, जो पीईटी 12 से 17 फरवरी के बीच होगी और ये लखनऊ में होगी। तो इसके लिए यही न्यूज़ थी। ये Video कैसी लगी है? अगर Video अच्छी लगी है तो प्लीज़ Video को शेयर कर दें, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं तो कर लें। धन्यवाद।